किसान भाइयों, जब हमें एक दवा के बहुत ही अच्छे रिजल्ट मिल जाते हैं तो हम उसका बार बार इस्तेमाल करते रहते हैं। लेकिन क्या लगातार एक ही दवाई डालने से हमें फायदा होता है या फिर नुकसान होता है? बहुत सारी ऐसी दवाई है जो कि हम लगातार डालते हैं फिर भी कुछ नहीं होता है, और बहुत सारी दवाइयाँ ऐसी भी है जिनका लगातार इस्तेमाल करने के बाद भी उनके आ, उनका रेजिस्टेंस तैयार हो जाता है फंगस के अंदर, इंसेक्ट के अंदर। तो ऐसी कौन सी वो स्ट्रैटेजी है जिसे इस्तेमाल करने के बाद मैं लगातार एक ही दवाइयों को बार-बार इस्तेमाल कर सकता हूँ? तो आज के इसी वीडियो के अंदर आपको जानकारी मिलने वाली कि कैसे लगातार एक ही दवाई डालने से क्या हो सकता है और हमें क्या करना चाहिए। तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। जल्दी से शुरुआत करते हैं। तो देखो, कई बार क्या होता है, हमारी फसलों के अंदर अलग-अलग प्रकार के डिसीज आ जाते हैं, अलग-अलग प्रकार के इंसेक्ट आ जाते हैं। तो उनके ऊपर हमारे अलग-अलग प्रकार के स्प्रे करते करते हमें कुछ ऐसी दवाइयाँ मिल जाती है जिससे आ, हमें बहुत सारा अच्छा रिजल्ट मिलता है और हमें हमारी चाहत बन जाती है कि भाई ये तो मेरे लिए सबसे बेस्ट है, अब मैं डालूंगा तो यही दवाई डालूंगा। लेकिन वो दवाई डालने से कुछ बार तो नुकसान भी होता है और कुछ बार फायदा भी होता है। ये कंफ्यूजन अगर दूर करना है तो पहले हमें दवाइयों के प्रकार के बारे में समझना पड़ेगा और फिर आपको ही समझ में आ जाएगा कि भाई कौन सी वाली दवाई लगातार डाल सकते हैं और कौन सी वाली दवाई लगातार नहीं डाल सकते हैं। तो ठीक है, तो चलिए यहाँ पे दो प्रकार की दवाइयाँ होती है, एक केमिकल वाला होता है, ठीक है, एक ऑर्गेनिक वाला होता है। तो अगर कोई ऑर्गेनिक वाली दवाई आपको रिजल्ट दे रही है, बहुत अच्छे से रिजल्ट मिल रहा है आपको ऑर्गेनिक वाली दवाइयों का, तो वही दवाई आप रिपीट कर सकते हो, उसमें कोई टेंशन नहीं। जैसे कि आपका नीम ऑयल हो गया, फिश ऑयल हो गया, करंज ऑयल हो गया, अलग अलग प्रकार के कुरकुमा लौंगा हो गया, तो भैया वो इम्यूनिटी पावर बूस्ट करने के लिए तो अलग अलग प्रकार के आपके ऑर्गेनिक प्रोडक्ट होते हैं, तो उनको आप लगातार इस्तेमाल कर सकते हैं। हर एक स्प्रे में अगर चाहो तो भी इस्तेमाल कर सकते हो। उसका वैल्यू कैसे कम रखना है वो नेक्स्ट चैलेंज है, वो हम अगले वीडियो में देख लेंगे। तो ऑर्गेनिक प्रोडक्ट आप लगातार इस्तेमाल कर सकते हो, चाहे कौन से वो, ठीक है, तो इसे हम कंटिन्यू कर सकते हैं, ठीक है। लेकिन केमिकल में एक मामला है, केमिकल में क्या मामला है, तो केमिकल के अंदर दो प्रकार की दवाइयां होती है, एक होता है कॉन्टैक्ट एक्शन वाला और एक होता है सिस्टेमिक। कॉन्टैक्ट और सिस्टेमिक क्या होता है? कॉन्टैक्ट यानी कि स्पर्शजन्य होता है और सिस्टेमिक यानी कि अंतर्प्रवाही, फसल के अंदर जाकर काम करने वाला दवा। तो यहाँ पे हमें दोनों में से कौन सा वाला बेटर काम करता है तो ये तय करना होगा। तो बेटर काम तो दोनों ही करते हैं, इसीलिए तो हम दोनों इस्तेमाल करते हैं। सिर्फ कॉन्टैक्ट का मजबूरी इतना है कि उसके लिए कवरेज की जरूरत होती है और सिस्टेमिक का मजबूरी इतना है कि भाई उसके लिए ज्यादा पैसा देना पड़ता है।
तो फिर भी अगर लगातार एक ही दवाई डालनी है हमें, अभी समझ लो आपको कॉन्टेक्ट दवाई में से एक दवाई एक बहुत पसंद आ गई कि जो आपको बहुत ही अच्छा रिजल्ट दे देती है, तो कॉन्टेक्ट में कोई भी एक प्रकार की दवा ले लो, Fungicide ले लो या फिर आपका Insecticide ले लो। जैसे कि उदाहरण के तौर पर एम पैंतालीस ले लिया हमने, तो एम पैंतालीस का हर एक स्प्रे में लगातार इस्तेमाल करते हो तो उससे फंगस के अंदर कुछ भी प्रकार का रेजिस्टेंस नहीं आता है, ऐसा कभी पाया नहीं गया है। तो इसीलिए आप एम पैंतालीस का भी कंटिन्यू इस्तेमाल कर सकते हो। और एक और बात बताना चाहता हूँ, कुछ लोगों को प्रूफ लगेगा कि भाई हमें तो प्रूफ के साथ ही आप इन्हें आदत लगाया है तो अभी बताओ प्रूफ क्या है। तो प्रूफ ये है बॉस कि आपने पुराने जमाने की दवाइयाँ याद करो, बाविस्टीन हो गया, ठीक है, आपका रेडोमिल हो गया, ठीक है, आपका एम पैंतालीस हो गया, ठीक है, तो कराटे हो गया, ऐसी कुछ दवाइयाँ याद करो जिसे हम 20 साल पहले आ, सुना करते थे, 15-20 साल पहले सुना करते थे इन दवाइयों को। इन दवाइयों में से अभी भी पावरफुल वाली दवाइयाँ कौन सी काम कर रही है और सबसे नाम के लिए इस्तेमाल की जाने वाली दवाइयाँ कौन सी है? ये तो ये तो ठीक है भाई, मैंने सेक्टिन वगैरह का तो नाम भी नहीं लिया, तो वो भी अभी लॉन्च भी हुआ, खत्म भी हो गया उसका पावर, ठीक है ना। तो यही वाली चीज है जो मैं आपको अच्छी तरीके से बताना चाहता हूँ कि भाई इनमें फर्क क्या है। इनमें फर्क इतना ही है कि भाई ये है आपके Contact fungicide Insecticide. तो कॉन्टैक्ट वाली दवाइयों को आप लगातार इस्तेमाल कर सकते हो, हम कुमानेल का इस्तेमाल करते। अभी कुछ किसान क्या कहेंगे, सर जी हम एम पैंतालीस लगातार इस्तेमाल नहीं करते, हम एम पैंतालीस की जगह एंट्रोकॉल लेते हैं, कुछ कुछ कॉम्बिनेशन में कुमानेल लेते हैं, कुछ कॉम्बिनेशन में जेड अठहत्तर लेते हैं। भाई इन सभी का ग्रुप एक ही है, डायथायोकार्बामेट ग्रुप से बिलोंग करते हैं सब, इनका ग्रुप एक ही है, एक ही एक ही परिवार के सदस्य सभी एक तरीके से लगभग काम करते हैं। तो यहाँ पे एक जैसी दवा हो गई, सिर्फ नाम बदल गए। तो यहाँ पे आपको एक ही बात करनी है कि भाई कांटेक्ट में आपको टेंशन नहीं लेना है, कांटेक्ट में आपको टेंशन लेना ही नहीं है, क्योंकि कांटेक्ट वाली दवाइयों के आप देखो ना, प्रोपेक्स सुपर कौन से जमाने का है, अभी तक कार्य कर रहा है, क्लोरोपायरिफॉस अभी तक बढ़िया तरीके से कार्य कर रहा है, इतना बढ़िया बढ़िया वाला टेक्नोलॉजी एक तरफ, और ये जो दवाई है इनका सिर्फ एक ही माइनस पॉइंट होता है कॉन्टेक्ट वालों का कि इनको कवरेज अच्छा करना है। तो हमारा जो सवाल था लगातार एक ही दवा डालने से क्या होगा, तो लगातार ऑर्गेनिक वाली एक ही दवा डाली तो कुछ नहीं होगा भाई, अच्छा ही होगा अगर वो रिजल्ट दे रहा होगा तो वाली बात है। लगातार एक ही कॉन्टेक्ट वाला केमिकल वाला अगर हम दवाई डालते हैं, चाहे वो Insecticide Fungicide हो, वो भी आपको अच्छा ही रिजल्ट देने वाला है। अभी लगातार सिस्टमिक वाली दवाई डाले तो क्या होगा बताता हूँ, उदाहरण इसी का पकड़ लेते हैं, चलो नाम भी लिया है इसका, सेक्टिन और रेडोमिल का उदाहरण लेते हैं। तो भाई पुराने जमाने में, मतलब आज से लगभग नाइन्टीज की बात है, आप ऐसे समझ लो कि नाइनटीन सेंचुरी में क्या हुआ था कि ये जो रेडोमिल है, ये रेडोमिल इतना महंगा मिलता था उस जमाने में उन किसानों को कि भाई ये हर कोई खरीद नहीं सकता था उस जमाने में। हर कोई छोटा किसान तो बिल्कुल नहीं, अभी पुराने जमाने के किसान देख रहे होंगे तो वो वहाँ पे कमेंट भी कर देंगे आपके लिए। तो हर कोई किसान इतना भी ज्यादा इस्तेमाल नहीं कर सकता, तो इसका कीमत ज्यादा था। तो कीमत ज्यादा होने के कारण इसका इस्तेमाल कम था, इसलिए इसका रेजिस्टेंस कम आया और ये लंबे समय तक मार्केट में टिका रहा। लेकिन जब सेक्टिन लॉन्च हुआ मार्केट में, तो मार्केट में सेक्टिन लॉन्च होने के बाद लोगों ने देखा कि यार ये तो बहुत बढ़िया कार्य कर रहा है, डाउनी का तो टेंशन ही नहीं रहा, सिर्फ सेक्टिन डाल दो टेंशन ही नहीं, आया हुआ डाउनी खत्म हो जाता है। तो इसीलिए लोगों ने सेक्टिन मतलब को सब स्ट्रेटजी छोड़ दी, सिर्फ क्या करने लगे, डाउनी मिल्ड्यू दिखा तो सेक्टिन डालने लगे, फिर सेक्टिन सेक्टिन सेक्टिन। इससे क्या हो गया, रेजिस्टेंस डेवलप हो गया। और रेजिस्टेंस डेवलप होने के बाद ये दवाई का पावर खत्म हो गया, अभी ये दवाई किसी काम की नहीं रही, मतलब थोड़ा बहुत कार्य कर रही है जिस एरिया के अंदर रेजिस्टेंस डेवलप नहीं हो चुका है। हमारे नासिक के अंदर तो कुछ काम नहीं कर रही है, नासिक के बाहर कार्य अभी भी कर रही है। तो ये खत्म होने के कार्य अभी आपको पता चल गया। अभी आप मुझे बताओ कि कौन सी वाली दवाइयाँ लगातार डालने से फायदा होगा, आप ही बता सकते हो। तो इतना अच्छा तरीके से समझाने के लिए एक लाइक भी बनता है, लाइक कर दो और अपने दोस्तों के साथ शेयर करोगे, AnnaNirmata फैमिली बड़ी हो जाएगी। और जैसे ही हमारा AnnaNirmata फैमिली 1 मिलियन का हो जाएगा, हम इससे भी बड़े-बड़े धमाके करने वाले हैं। कंटेंट की कोई कमी नहीं, हर रोज एक वीडियो क्यों आ रहा है भाई, नॉलेज ही उतना डिलीवर करना है, वक्त तो लगने वाला है, लेकिन उस वक्त में अगर आप 1 मिलियन भी करा देते तो भाई 1 मिलियन के बाद इससे भी 2 गुना तेजी से हम दौड़ने वाले हैं आपके लिए। तो ठीक है, आज का वीडियो में कुछ आपकी शंकाएं होगी तो बता देना, और हाँ नेक्स्ट वीडियो बनाए ऐसा ना बनाए वो भी बता देना। मिलते हैं अगले वीडियो में। जय जवान जय किसान।